में Ladoo खाना भला किसे पसंद नहीं होता, लेकिन उनमें होता है बहुत सार का घी, बहुत सार के ड्राई फ्रूट जो आपके वेट को बढ़ा देते हैं। आज हम आपके लाए हैं immunity booster laddu, जिनमें न घी होगा, न चीनी होगी, न गुड़ होगा और ये आपकी सेहत का खजाना होगा। आइए मैं आपको दिखाता हूँ healthy laddu.
Good morning friends, AJAY recipes में आपका स्वागत है। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और घंटी वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि आपको कोई भी हमारा वीडियो सबसे पहले मिल सके।
हमने पीनट्स लिए हैं, मूंगफली ली है, ये 100 ग्राम मूंगफली है, एक कटोरी मैंने लिए, उसी मेजरमेंट के हिसाब से हम सारे इंग्रेडिएंट्स आपको बताएंगे। ये मैंने एक कटोरी मूंगफली ली है, ये मूंगफली कच्ची मूंगफली है। अब हम इसको सेकेंगे और इसको रोस्ट कर लेंगे। 2 से 3 मिनट में ये सिक करके तैयार हो जाएगी। हमारे को इसके छिलके उतारना है। मार्केट में छिलके उतरी हुई मूंगफली भी ले, मिलती है, वो भी आप ले सकते हैं। ये मैंने सारे इसके छिलके उतार लिए हैं। इस तरीके से इसके छिलके उतार लेंगे। इसके अतिरिक्त मैंने यहाँ पे मखाने लिए हैं, फूल मखाने इसे बोलते हैं, Lotus seeds, फॉक्स सीड्स भी आप इसे बोलते हैं। ये भरपूर vitamins और मिनरल से भरपूर होते हैं। ये बहुत ही खाने में मज़ेदार और healthy tasty होते हैं। आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। ये 2 से 3 मिनट में सिक करके तैयार हो जाएंगे। बहुत ज़्यादा इसको रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। आप किसी मखाने को लेकर के दबाएंगे तो वो यदि टूटने लग जाता है तो इसका मतलब आपका मखाना सिक करके तैयार हो गए। इसी तरीके से हम ओट्स ले रहे हैं। ओट्स आपके वेट लॉस का काम करता है। ओट्स यदि आप डेली खाते हैं तो आपका वजन कम होता है। ये वेट लॉस recipe है, आप ओट्स ज़रूर ट्राई करें। मैंने थोड़े से ओट्स भी लिए हैं, इसको भी हम रोस्ट कर लेंगे। 2 से 2.5 मिनट में ओट्स सिक करके तैयार हो जाएंगे, आपके इसका सीमापन दूर हो जाएगा। इससे, इसके अतिरिक्त मैंने यहाँ पर थोड़े से सफ़ेद तिल भी लिए हैं, जिसको भी हम रोस्ट कर लेंगे और उसको भी हम धीमी गैस पे रोस्ट कर लेंगे। तिल 3 से 4 मिनट में आपके सिक्के तैयार होंगे। तिल जब चटकने लग जाए तब आप ये समझिएगा कि आपके तिल रोस्ट हो चुके हैं। तिल में सीमापन होता है तो आप उसको रोस्ट कर लें। तिल सर्दियों का मेवा होता है। तिल में भरपूर मात्रा में vitamins होते हैं, भरपूर मात्रा में calcium होता है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नारियल का बुरादा लिया है, इसको भी हम इसका कच्चापन निकालने के लिए इसको भी रोस्ट कर लेंगे। लेकिन नारियल के बुरादे को 1 मिनट से ज़्यादा आप रोस्ट ना करें। नारियल का बुरादा आपके Ladoo की उम्र को बढ़ा देता है। यदि आप Ladoo 3 से 4 महीने तक भी रखते हैं तो वो ज़्यादा फायदेमंद रहता है, इसलिए हमने नारियल लिया है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे डेट लिए, खजूर लिए। हम खजूर की सहायता से आज आपको Ladoo बनाना सिखा रहे हैं। न हम इसमें चीनी का इस्तेमाल करेंगे, न हम गुड़ का इस्तेमाल करेंगे। ये खजूर को आप छोटे-छोटे भागों में काट लें, किसी चक्कू या कैंची की सहायता से इसको काट लें और इसके बीज अलग-अलग कर लें। मार्केट में बिना बीज वाले खजूर भी आते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। यहाँ पे आप इस तरीके से खजूर काट करके उसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इसका एक पेस्ट तैयार करना है।
आप जब इसका पेस्ट तैयार करें तो महीन पेस्ट तैयार करें, थोड़ा सा आप इसमें पानी डाल लें। मिक्सी जब आप पीसेंगे खजूर को तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, लेकिन आप चार से पाँच बार इसको मिक्सर ग्राइंडर को रुक रुक करके चलाएंगे तो बेहद ढंग से पेस्ट बन जाएगा। ये आपका पेस्ट बन करके तैयार हो गया खजूर का। इस पेस्ट को हम, इस पेस्ट की सहायता से हम Ladoo बनाएंगे। ये मूंगफली थी, इसका हम पाउडर बना लेंगे, किसी मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। ये आपके Lotus seeds से तिल थे और ओट्स थे, इन्हों का भी हम पाउडर तैयार कर लेंगे। और आप इस तरीके से पाउडर बन करके तैयार हो गया। ये सारा पाउडर बन गया है। इनमें भरपूर मात्रा में minerals है, calcium है, फाइबर है। ये आपकी बॉडी को और वेट को कम करने का काम करते हैं। immunity बूस्टर है ये Ladoo. इस तरीके से पाउडर बन करके तैयार हो गया। अब हम किसी अन्य बर्तन में इसको डाल लेंगे। ये कोकोनट पाउडर था, ये आपका पीनट्स का पाउडर था, एक ये ओट्स पाउडर है और ये मखाने का पाउडर है। इसके अतिरिक्त ये हम तिल का पाउडर भी इसमें डाल देंगे और इन सबको मिक्स कर देंगे। ये मिक्सचर में यदि आप बूरा मिला करके भी डेली लेते हैं तो भी ये आपका weight loss का काम करेगा। यहाँ पे इन सब का मिक्सचर को हम किसी चम्मच की सहायता से मिक्स कर देंगे। ये देखिए आपका एक ढंग से मिक्सचर तैयार हो गया। अब हम मैं किसी अन्य फ्राई पैन में ये आपका जो Dates पेस्ट था उसको हम ले लेंगे। इसको आपको गर्म करना है और इसको लिक्विड फॉर्म में है, इसको गाढ़ा करना है। गैस आपको बिल्कुल लो टू मीडियम ही रखनी है और इसको तीन से चार मिनट तक जब आप चलाएंगे तो इस तरीके से एक ये गाढ़ा पेस्ट तैयार हो जाएगा। इसका कच्चापन सारा का सारा निकल जाएगा, Dates आपके पक जाएंगे। तब हम हमारा जो पाउडर था, जो हमने बनाया था, मिक्सचर बनाया था ओट्स का, तिल का, Lotus seeds का, उन सब का पाउडर हम इसमें डाल देंगे। आपको मिक्सचर में डालते वक्त धीरे-धीरे करके डालना है, एक साथ सारा पाउडर नहीं मिक्स करना है। तीन से चार मिनट में ये देखिए इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी हो जाएगी। तब आप थोड़ा सा पाउडर और डाल दें और इसको मिक्स कर दें। आप मिक्स करके और गैस बंद भी कर सकते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए। इस तरीके से जब ये ठंडा हो जाएगा तब आप हाथ से इसको मिक्स कर लें। जैसे आप आटे का डो तैयार करते हैं उस तरीके से आप इसका डो तैयार कर सकते हैं। ये Ladoo बेहद फ़ायदेमंद होते हैं, आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है, आपकी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, आपके बालों को मजबूत बनाते हैं। यदि आप रोज़ एक Ladoo दूध के साथ खाते हैं तो आपकी immunity बेहद स्ट्रांग होगी। कोविड काल है, बीमारियों का सीज़न है, उसमें यदि आप बचना चाहते हो तो ये Ladoo की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें।
इस तरीके से आप लड्डू बना लेंगे। ये लड्डू एकदम सॉफ्ट ही रहेंगे। जब भी आप इस लड्डू को दो से तीन महीने रखेंगे तो भी ये हार्ड नहीं होंगे, क्योंकि इस, हमने इसमें गुड़ नहीं मिलाया है, चीनी नहीं मिलाई है, हमने Dates की सहायता से इसमें मीठापन दिया है। कम मीठे के लड्डू होंगे। इस तरीके से लड्डू बन करके तैयार हो जाएंगे। खाने में बड़े मज़ेदार होंगे, बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा और ये आपकी immunity बूस्ट का काम करेंगे। अंदर से इसकी कंसिस्टेंसी देखिए, इस तरीके से लड्डू हो जाएंगे। देखने में बड़े लाजवाब दिख रहे हैं, किसी को ये भी नहीं लगेगा कि इसमें चीनी नहीं मिलाई है, इसमें dry fruits नहीं है, इसमें घी का भी हमने इस्तेमाल नहीं किया है। आप इसको सजाने के हिसाब से किसी कोकोनट पाउडर में भी आप इसको मिक्स करके रख सकते हैं। इस तरीके से आप किसी कोकोनट पाउडर में डाल करके आप रख लें तो भी बेहद अच्छे लगेंगे, या फिर आप इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई कोकोनट सूखा हुआ जो पाउडर होता है वो आप इसके ऊपर डाल दें, थोड़ा सा पिस्ता लगा लें, इस टाइप से आप इसको गार्निशिंग कर सकते हैं। ये आपकी immunity बूस्टर का काम करेंगे। बहुत ही मज़ेदार और शानदार रेसिपी है, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। इस रेसिपी में भरपूर मात्रा में minerals है, vitamins है, फाइबर है, जिंक है, calcium है और सेहत का खजाना है ये लड्डू। आप इस रेसिपी, इस लड्डू को रोज़ एक लड्डू डेली खाएंगे तो आपकी immunity बेहद अच्छी होगी, स्ट्रांग होगी और आपको विभिन्न प्रकार के रोगों में लड़ने में सहायता देगी। डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी ये लड्डू बेहद फ़ायदेमंद है, क्योंकि हमने इसमें चीनी और घी का इस्तेमाल नहीं किया है, गुड़ का इस्तेमाल नहीं किया है। आप इस रेसिपी को ट्राई करें। हमारी वेबसाइट है W W ajay recipes dot com, आप उस पर जाएँ और भी लड्डू की रेसिपी देखें। थैंक्स।